हेलो फ्रेंड, जय माता दी। कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे। जैसा कि आपको पता है कि एक नंबर पक्का सीरीज चल रही है मध्य प्रदेश का बुलेटिन। आज दोस्तों हम लोग मध्य प्रदेश के पर्यटन की बात करेंगे मात्र 10 मिनट में, और 10 मिनट में एक नंबर आपका पक्का हो जाएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन रहे हैं। आइए स्टार्ट करते हैं मध्य प्रदेश के पर्यटन। टेबल फॉर्म में आपको मिलेगा एक संपूर्ण जानकारी, टेबल के फॉर्म में आप बना लीजिए, यहाँ से प्रश्न जरूर आता है मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम में। आइए सबसे पहले अगर हम लोग बात करें दोस्तों अमरकंटक, ठीक है, अमरकंटक की बात करें, ये अमरकंटक है कहाँ? ये स्थल है, ये पुष्पराजगढ़ तहसील अनूपपुर में पड़ता है। अमरकंटक कहाँ पड़ता है? अमरकंटक पड़ता है पुष्पराजगढ़ तहसील अनूपपुर में पड़ता है। इसकी खासियत क्या है, विशिष्ट तथ्य क्या है, इसके बारे में जानिए। लगभग 3500 फीट ऊंचाई पर स्थित हिल स्टेशन है, 3500 फीट ऊंचाई पर स्थित हिल स्टेशन है। यहां पर क्या-क्या देखने को मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अमरकंटक में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, आइए सबसे पहले यहां पर देखिए, एक कपिलधारा जलप्रपात है, दूधधारा जलप्रपात है, नर्मदा कुंड मिलेगा, माई की बगिया मिलेगी, कबीर चौराहा, कबीर चबूतरा मिलता है जहां पर कबीर की तपोस्थली कहा जाता है, यहां पर उन्होंने बहुत सारी कविताएं लिखी। इसके बाद नमक गृह, नौग्रह मंदिर मिलेगा, जैन मंदिर है यहाँ पर, आदिनाथ का मंदिर है, सोन मुड़ा तथा सा, आ, साई का मंदिर यहाँ पर देखने को मिलेगा। सोन मंदिर मिलेगा, मुड़ा मंदिर और साई का मंदिर यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, अमरकंटक कहाँ है? पुष्पराजगढ़ तहसील अनूपपुर में है, 3500 फीट ऊंचाई पर यह स्थित है। यहाँ पर कपिलधारा, दूधधारा, नर्मदा कुंड, माई की बगिया, कबीर चौराहा, नमक गृह मंदिर, जैन मंदिर, आदिनाथ मंदिर, सोन तथा मुड़ा साई मंदिर यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर बात करेंगे चित्रकूट की। अब चित्रकूट पूछा जाएगा, भैया चित्रकूट कहां पर है, किस जिले में है और यहाँ पे कौन-कौन से तीर्थ स्थल हैं, आइए हम लोग देखते हैं। तो ये देखिए, झांसी मानिकपुर रेल मार्ग पर करवी स्टेशन जिला सतना के निकट पड़ता है। कहां पड़ता है? झांसी और मानिकपुर रेलवे स्टेशन के मध्य पड़ता है, जिला सतना में पड़ता है चित्रकूट। जनश्रुतियों के अनुसार ब्रह्मा विष्णु महेश ने यहीं पर बाल अवतार लिया था। तो क्वेश्चन पूछा जाता है, ब्रह्मा विष्णु महेश ने बाल अवतार कहां पे लिया था? ब्रह्मा विष्णु महेश ने बाल अवतार कहां पे लिया था? चित्रकूट में ही लिया था, ठीक है। वनवास के समय मर्यादा पुरुषोत्तम राम यहीं पर महर्षि अत्रि व सती अनसुईया के यहाँ अतिथि बने थे। तो ध्यान रखिएगा, वनवास के समय भगवान श्री राम, ठीक है, महर्षि अत्रि एवं सती अनसुईया के अतिथि बने थे। काम कामदगिरी अनसुईया आश्रम यहीं पर है, भरत कुंड तथा हनुमान धारा यहीं पर देखने को मिलेगी, सीता की रसोई वगैरह यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगी। फिर बात करेंगे मैहर। मैहर कहाँ पे पड़ता है दोस्तों? सतना जिले के कटनी इलाहाबाद मार्ग पे पड़ता है। सतना जिले में कटनी इलाहाबाद मार्ग पे आपको चित्र मैहर देखने को मिलेगा। संगीतकार उस्ताद अलाउद्दीन खां की जन्मभूमि है तथा आराध्य देवी शारदा माता का यहाँ पर मंदिर है। तो मैहर में क्या है? शारदा माता का मंदिर है और संगीतकार उस्ताद अलाउद्दीन खां की जन्मभूमि है, जहां का मेहर बैंड बहुत फेमस है। मैहर बैंड इन्हीं ने स्थापना करी थी।
सांची की बात करें दोस्तों, रायसेन ज़िले में झांसी इटारसी रेल मार्ग पे आपको देखने को मिलेगा। झांसी से आप इटारसी जाते तो रास्ते में झांसी सांची पड़ता है, ठीक है, रायसेन ज़िले में। विख्यात बौद्ध तीर्थ स्थल है, यहाँ तीन स्तूप है। यहाँ का सबसे बड़ा स्तूप 36.5 मीटर व्यास है तथा ऊंचाई कितनी है, 16.4 मीटर है। सबसे बड़ा स्तूप यहीं पे देखने को मिलेगा सांची में। सम्राट अशोक ने यहाँ पे बनवाए थे। इसके एक तोरण पर सम्राट अशोक की दो बीबियाँ और इनके बोध गया के तीर्थ के बारे में जानकारी देखने को मिलती है। जनरल टेलर ने क्या करा था, इसकी खोज करी थी। सांची के स्तूप की खोज किसने करी थी? जनरल टेलर ने। किसने करी थी? जनरल टेलर ने इसकी खोज करी थी, ठीक है। और अठारह सौ अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ नवासी में इसे विश्व धरोहर में शामिल किया गया। यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर में शामिल किया गया सांची को, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, आगे जानेंगे मुक्तागिरी। दोस्तों मुक्तागिरी कहां पर है? बैतूल में। ध्यान रखिएगा, मुक्तागिरी कहां पर है? बैतूल में है। दिगंबर जैनियों का पवित्र स्थल है। यहाँ पर बावन मंदिर है। जैनों के कितने मंदिर हैं? बावन मंदिर है। मुक्तागिरी क्या है? जैनों का तीर्थ स्थल है, बैतूल में पड़ता है। दिगंबर जैनियों का पवित्र स्थल है। फिर बात करेंगे उज्जैन की। अब उज्जैन की बात करें तो महाकाल की बात तो जरूर होगी। क्षिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है उज्जैन। क्षिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है उज्जैन। महाकालेश्वर मंदिर यहाँ पे देखने को मिलेगा। दक्षिण में जंतर मंतर मंदिर आपको देखने को मिलेगा, जंतर मंतर है यहाँ पर। चिंतामणि गणेश मंदिर, गोपाल जी का मंदिर, संदीपनी आश्रम, ध्यान रखिएगा भाई, संदीपनी आश्रम कहाँ पर है? उज्जैन में। मंगलनाथ मंदिर कहाँ पर है? उज्जैन में। भरतहरि की गुफाएं कहाँ पर है? उज्जैन में। कालिया दाह का महल कहाँ पर है? उज्जैन में। यहाँ पर 12 वर्षों के बाद कुंभ का मेला लगता है। और यहाँ पर महाजनपद, यह महाजनपद दी थी, ठीक है, अवंती राजधानी थी इसकी, अवंती और महिष्मती इसकी दो राजधानियां थी उज्जैन की, ध्यान रखिएगा। उज्जैन क्या थी? अवंती की एक राजधानी थी, सॉरी, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे ओमकारेश्वर। दोस्तों ओमकारेश्वर खंडवा से 78 तथा इंदौर से 71 किलोमीटर दूर नर्मदा नदी पर बसा हुआ है। मध्यकालीन ब्राह्मण शैली में बना ओक ओम आकार मंधाता नगरी एक सुंदर मंदिर है। मंधाता का सुंदर नगरी मतलब खंडवा को उस समय ओमकारेश्वर को मंधाता नगरी कहा जाता था। यहाँ सिद्धनाथ मंदिर है। 24 अवतार, 24 अवतार सनमात्रिक तट पर मंदिर है। गौरी सोमनाथ मंदिर है, ठीक है। शंकराचार्य की गुफाएं बहुत इंपॉर्टेंट है। शंकराचार्य की गुफाएं कहां पर है? ओमकारेश्वर में। इसके बाद बात करेंगे बावन गजा। बावन गजा कहां पर है? बड़वानी से 10 किलोमीटर दूर बावन गजा की पहाड़ियों पर है। तो बावन गजा कहां पर है? बड़वानी में। प्रमुख जैन स्थल है। पंद्रहवीं शताब्दी में बावन फीट ऊंची ऋषभ देव की दिगंबर मूर्ति बनाई गई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। बावन गजा कहां पर है? बड़वानी में है। जैन तीर्थ स्थल है। पंद्रहवीं शताब्दी में बहत्तर फीट ऊंची ऋषभ देव, जैनों के जो पहले तीर्थंकर थे, उनकी मूर्ति बनाई गई।
खजुराहो की बात करेंगे, खजुराहो कहाँ पे पड़ता है दोस्तों? छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है खजुराहो। कांदरिया महादेव मंदिर यहाँ पर मिलेगा, चौसठ योगनी मंदिर, चित्रगुप्त मंदिर, चतुर्भुज मंदिर, आदिनाथ मंदिर, नंदी मंदिर, पार्श्वनाथ मंदिर प्रमुख मंदिर है। तीन समूह में बटे हुए, पश्चिमी समूह, पूर्वी समूह, दक्षिणी समूह में चंदेल राजाओं के द्वारा बनवाए गए ये मंदिर है। ठीक है, खजुराहो में चंदेल के द्वारा बनवाए गए हैं। उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ छियासी में इसे विश्व धरोहर में शामिल किया गया। हर साल यहाँ पे संगीत समारोह भी लगता है। फिर बात करेंगे नोहटा। ये नोहटा कहाँ पे? बीना कटनी रेल मार्ग पे नोहटा जगह पड़ती है। बारहवीं शताब्दी में चंदेलों की राजधानी थी नोहटा। यहाँ पर गुरैया और बेरमा दमोह से 21 किलोमीटर दूर दो नदियों का संगम पर बसा एक नगर है। प्राचीन शिव मंदिर है और जैन मंदिर के अवशेष भी मिले हैं। तो क्वेश्चन मिला, पूछा जाए नोहटा कहाँ पड़ता है? तो नोहटा जो थी वो चंदेलों की भैया जगह थी, चंदेलों की राजधानी थी। ठीक है, बारहवीं शताब्दी में चंदेलों की राजधानी नोहटा रहा। गुरैया और बेरमा दमोह से 21 किलोमीटर दूर नदियों के संगम पर बसा यह नगर है। यहाँ पर प्राचीन शिव मंदिर है और जैन मंदिर के अवशेष भी मिले। फिर बात करेंगे पचमढ़ी की। पचमढ़ी कहाँ पे दोस्तों? होशंगाबाद में पचमढ़ी पड़ती है। अप्सरा बिहार, धूपगढ़, जटाशंकर, पांडव की गुफाएं, चौरागढ़ एवं महादेव शिखर, सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ 1350 मीटर ऊंची जो है वो यहीं पर देखने को मिलेगी। यही मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है। फिर बात करेंगे चंदेरी। चंदेरी दोस्तों कहाँ मिलेगी? अशोकनगर में। अशोकनगर में चंदेरी देखने को मिलेगी। ये 200 मीटर ऊंचा किला है, यहाँ पर खूनी दरवाजा है, ठीक है, चारों ओर बावड़ियां हैं, सरोवर है तथा धोबन मठ है। ठीक है, धोबन मठ कहाँ पर है? चंदेरी में। चंदेरी का किला किसने बनवाया था? कीर्तिपाल। कीर्तिपाल राजा थे, उन्होंने चंदेरी का किला बनवाया था। चंदेरी की साड़ियां बहुत फेमस। सोनागिरी, दतिया के समीप पड़ता है सोनागिरी, ठीक है, दतिया में पड़ता है सोनागिरी। यहाँ पर दिगंबर जैनों के 108 मंदिर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, दिगंबर जैनों के 108 मंदिर। फिर बात करेंगे गोमतगिरी। गोमतगिरी दोस्तों इंदौर के समीप पड़ता है। भगवान बाहुबली की 27 फीट ऊंची खड़क आसन प्रतिमा देखने को मिलेगी। तो गोमतगिरी कहां पर है? इंदौर के समीप। पीतम्बरा पीठ कहां पे पड़ता है? दतिया के समीप पड़ता है, दतिया में पड़ता है। पीतम्बरा पीठ एक शक्ति पीठ है। मांडू की बात करें दोस्तों, मांडू जो है वो धार जिले में पड़ता है। आइए इस पे क्या मिलेगा? सिटी ऑफ जॉय कहा जाता है मांडू को। यहाँ पर जहाज महल, हिंडोला महल, रानी रूपमती महल, बाज बहादुर महल, असरफी महल देखने को मिलेगा। नीलकंठ मंदिर, नीलकंठ मंदिर भी यहीं पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहीं पे होशंग शाह का मकबरा, होशंग शाह का मकबरा यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं मांडू में। रानी रूपमती और बाज बहादुर की प्रेम कहानी भी यहीं लिखी गई थी।
इसके बाद महेश्वर की बात करेंगे दोस्तों, खरगोन में पड़ता है। दक्षिण अवंतिका की राजधानी थी। यहाँ पर सहस्त्रधारा जलप्रपात, अहिल्याबाई होलकर ने इसे अपनी राजधानी बनाया था। नर्मदा तट पर अहिल्या घाट देखने को मिलता है। नर्मदा तट पर अहिल्या घाट देखने को मिलेगा, अहिल्या का आश्रम भी है और अहिल्या ने होलकर समय भी इसको राजधानी बनाया था। फिर बात करेंगे पावागिरी। पावागिरी या ऊना कहाँ पड़ता है? इंदौर में। पावागिरी ऊना कहाँ पड़ता है? इंदौर में पड़ता है। निन्यानवे जैन मंदिर का निर्माण करवाया गया था, ठीक है, इसका नाम ऊन पड़ा, ठीक है। निन्यानवे जैन मंदिरों के निर्माण के कारण इसका नाम क्या पड़ा? ऊन पड़ा। दिगंबर जैनों के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। पुष्पगिरी, पुष्पगिरी कहाँ पड़ता है दोस्तों? देवास में पड़ता है। जैनियों का तीर्थ स्थल है। यहाँ पर कई शिक्षा संस्थान भी बनाए गए, शिक्षा संस्थान है जैनों के, ठीक है, ये याद रखिएगा पुष्पगिरी। ग्वालियर का दुर्ग की बात करें, ग्वालियर का दुर्ग देखिए राजा सूरज सेन ने बनवाया था 525 ईस्वी में संभव था। राजा सूरज सेन ने बनवाया था ग्वालियर का किला, ग्वालियर में है। धार का किला धार में है, सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने बनवाया था 1334 में पुनर्निर्माण हुआ इसका, ठीक है। चंदेरी का किला मूंगावली से 33 किलोमीटर दूर है, प्रतिहार नरेश कीर्तिपाल ने इसका निर्माण करवाया था 11वीं शताब्दी में। असीरगढ़ का किला कहाँ पर है? असीरगढ़ में है, बुरहानपुर में है। असीरगढ़ कहाँ पर है? बुरहानपुर, बुरहानपुर में है। इस गले का निर्माण राजा अहीर, आसाराम के अहीर राजा ने करवाया था 10वीं शताब्दी में संभवतः। गिन्नौरगढ़ का किला भोपाल से 60 किलोमीटर दूर रायसेन जिले में आता है। कहाँ आता है? रायसेन। रायसेन और सीहोर की बॉर्डर पे आता है। कुछ लोग इसे सीहोर कहते हैं, कुछ लोग रायसेन कहते हैं। महाराजा उदय बर्मन ने इसका निर्माण करवाया था 13वीं शताब्दी में। रायसेन दुर्ग रायसेन में है, राजा राज बसंती के द्वारा निर्माण करवाया गया था 16वीं शताब्दी में। देखिए बांधवगढ़ का किला उमरिया स्टेशन से 30 किलोमीटर दूर है। बांधवगढ़ का किला जो है उमरिया में पड़ता है। बघेलखंड के राजाओं द्वारा व्याघ्रदेव, संभवतः व्याघ्रदेव ने इसका निर्माण करवाया था चौदहवीं शताब्दी में। अजयगढ़ का किला जो है पन्ना नगर से 34 किलोमीटर दूर है। अजयगढ़ का कहाँ पे? पन्ना में ही है। राजा अजय पाल के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था 8वीं शताब्दी में, इसका पुनर्निर्माण भी हुआ। ओरछा का दुर्ग राजा वीर सिंह बुंदेला ने करवाया था 16वीं शताब्दी में। मंडला का दुर्ग का निर्माण राजा नरेंद्र शाह ने, जो गौड़ नरेश थे, उनने निर्माण करवाया 16वीं शताब्दी में। मंदसौर का किले का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी, याद रखिएगा मंदसौर किले का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया चौदहवीं शताब्दी में। और नरवर के किले का निर्माण राजा नल ने करवाया, कहां पर है? शिवपुरी में पड़ता है। राजा नल दंपत्ति रानी की कहानी आपने सुनी होगी। दोस्तों इतने सारे जो मैंने किले मंदिरों के बारे में जिक्र करी, बहुत इंपॉर्टेंट है। कल एक वीडियो और लेके आऊंगा जहां पर हम लोग मंदिर, हिंदू मंदिरों की बात करेंगे, ठीक है, मस्जिदों की बात करेंगे। तो ये आपका पूरा का पूरा पर्यटन स्थल दो वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। कोशिश हमने करी 10 से 11 मिनट में कंप्लीट हो जाए। इसे आप पढ़ लीजिए। अगर डिटेल में पढ़ना चाहते तो ऑलरेडी पहले से वीडियो मेरा 4 घंटे का वीडियो है पर्यटन स्थल पे, वो देख सकते हैं। चलिए, जय हिंद, जय Bharat, best of luck your exam. उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको एक नंबर पक्का हो जाएगा। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye.